नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेशाज 17 फर्वरी शुकरवार शाम 7 बजे राजिस्थान की खास खबरे करॉली जिले में रेप के जूटे मुकदमे में फसा कर दो लाग के फिरौती मांगने के आरोप में करॉली की मामचारी थाना पुलिस ने पती पतनी को गिरफतार किया है आरोपी पती पतनी को 40,000 की फिरोती लेते रंगे हाथों गिरफतार किया है खाना अरिकारी उमेंदर सिंग ने बताया कि S.P. नरायन टूगस के निर्देश पर D.S.P. गिररास परसाद के सूपर वीजन में अपरादियों की धर पकड और अपराद नियंतरण के लिए अभियान चलाया जा रहा है 15 फर्वरी को थाना क्षेतर निवासी, पीडित ने दर्ज रिपोर्ट में बताया कि गोगुन्दा निवासी, लाला उर्फ राम भरोसी और उसकी पतनी लपो रेप के जूठे मुकदमे में फसाने की धमकी दे कर 2,00,000 रुपे मांग रहे हैं जैपुर के टॉंक रोड पर प्राइविट बस और बाइक की भिड़त में दो जनों की दर्दनाक मौत हो गई ब्रतक रिष्टे में दादी और पोते हैं फर गटना की जानकारी मिलने पर थाना पुलिस ग्लास फैक्टरी के पास पहुंची जहांपर बस की चपेट में आने से 57 वर्षिय प्रेम देवी पतनी रामदरायन निवासी वालमिकी नगर मालविय नगर की मौके पर ही मौत हो गई वह उनका पोता 32 वर्षिय देवेंदर को उपचार के लिए SMS अस्पताल में भरती करवाये गया जहांपर उसके वी उपचार के दोरान मौत हो गई पुलिस ने प्राइवेट बस को जब्त कर लिया है पुलिस ने बताया कि बस को जब्त कर आसपास लगे हुए CCTV फुटेस खंगाले जा रहे हैं बस चालक के खिलाफ मामला दर्स किया जाएगा जोदपुर पुलिस ने सरपंच समेट पांच लोगों की हत्या का प्लान बनाने वाले छे बदमाशों को गिरफतार किया था इस प्लानिंग का मास्टर माइन उमेद सिंग था जो खुद फॉज से रिटाइड होने के बाद लौरिंस की गैंग से जुड़ गया सरपंच को मारने के लिए चार शार्प शूटर को हाईर किया गया था मामले में जोदपुर पुलिस ने चुकाने वाले खुलासे किये हैं पुलिस ने उमेद सिंग को लेकर उसके गाम शेरगट पहुंची यहां उसके निशान देई पर जब चापा मारा तो उसके कमरे से बड़ी मात्रा में नकली नोट मिले हैं बताया जा रहा है कि पुलिस को 200 रुपे के 1600 नकली नोट मिले हैं वाई लाइट मशीन गन की कार्टेज भी मिली हैं लेकिन इस मामले में पूरी वारदात और उमेद सिंग का कनेक्शन लॉरिंस से निकला है सामने आया है कि लॉरिंस के जेल जाने के बाद उसका छोटा भाई अनमोल जोदपुर से इस नेटवर्ख को देख रहा था बताया जा रहा है कि अनमोल ने उमेद सिंग को अपने साथ जोड एक बार फिर से लॉरेंस के नाम का डर दिखाना चाहते थे कि हत्या की प्लानिंग भी इसे की थी राजस्तान मादेमिक शिक्षा बोड ने वर्ष 2023 की सीनियर सकेंडरी की प्रायोगिक परिक्षाइं संपन कराने की अंतिम्ति थी 26 फरवरी तक भडा दी है बोड की और से बारवे की परिक्षाइं 9 मार्ट से शुरू होंगी और 12 अप्रेल तक चलेंगी दस्वे की परिक्षाइं 16 मार्ट से शुरू होकर 11 अप्रेल को खत्म होंगी ये सबी परिक्षाइं सुबे 8 से 11 बुझकर 45 मिनिट के सेशन में होगी बोड की सचिव मेगना चौदरी ने बताया कि पूरम में बोड ने परिक्षकों को उन्हें आवंटित विद्यालियों में 18 फरवरी तक प्रायोगीक परिक्षाइं संपन कराने के लिए कहा था बोड ने परिक्षकों को निर्देशित किया है कि जिन विद्यालियों में अब तक प्रायोगीक परिक्षाइं का योजन नहीं हो सका है वाँ परिक्षक 26 फरवरी तक प्रायोगीक परिक्षा संपन करवा लें बाबा खाटू शाम का लखी मिला 22 फरवरी से शुरू होने जा रहा है तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है जैपूर एंज आईजी उमेश चंदर दत्ता व्यवस्ताओं का निरिक्षन करने के लिए खाटू शाम जी पहुंचे उन्होंने लखदातार ग्राउंड समेत अन्या कई जगों का निरिक्षन किया और व्यवस्ताओं के सुधार के लिए संबंदित अधिकारियों को निर्देश दिये इसके बाद आईजी ने बाबा के दर्शन किये सीकर एसबी करण शर्मा ने बताया कि इस बार आठ सेक्टर में एरिया को डिवाइड कर व्यवस्ता संबाली जाएगी ज़्यादा भीड होने पर शर्धालों को कहां रोका जाए इसके लिए भी जगा फिक्स की जारी है शर्मा ने बताया कि इस बार मेले में करीब 4,000 पुलिस कर्मे तैनात किये जाएंगे इसके लावा करीब 1,000 स्वैम सेवक और करीब 1,000 से ज़दा प्राइविट गार्ड सुरक्षा विवस्ता संबालेंगे मेले में सुरक्षा कर्मियों की संख्या करीब 6,000 से ज़दा रहेगी अलवर में डांस शूटिंग का जहांसा देकर एक मेवाती डांसर के साथ रेप की वारदात सामने आई है डांसर ने सदर थाना में दर्ज रिपूर्ट में बताया कि मैं यूट्यूब चैनल कलाकार हूँ मुझे फोन कर अलवर बुलाया गया गाने शूट करने थे पहली बार आई तो तीन-चार लड़कियों के साथ गानों पर डांस किया था इस बार कहा गया कि वही लड़किया मिलेंगी लेकिन अलवर के धाई पैड़ी स्थित मैरिस होम आए तो यहां कोई लड़की नहीं थी फिर भी मैंने गाने पर शूटिंग की इसके बार मुझे ड्रेस चेंज करने को बोला मैं कमड़े में गई वहां पीछे से मुझेम स्टूडियो संचालक ने आकर मुझे पकड़ लिया और रेप किया पुलिस ने मुलजिम मुझेम निवासी महारी का फिरोजपुल छिरका को गिरफतार कर लिया पुलिस मामले की जांच में लगी है जैपुर में SMS हॉस्पिटल की फ्लैटिनम जूबली सेलिब्रेशन के मौके पर खेले जा रहे है डॉक्टरों की किरकेट मैच में एक डॉक्टर की खेलते समय डेथ हो गई बताया जा रहा है कि खेल मैदान पर खेलने के दुरान उनके सीने में तेज दर्द होने के बाद वे गिर गई जिसके बाद उन्हें SMS हॉस्पिटल की एमर्जंसी में लाये गया लेकिन वहां पहुंचने से पहले ही उनकी डेथ हो गई डॉक्टर अरुन गर्ग जनरल फिजीशियन थे और अदर्शनगर सित नीजी हॉस्पिटल में सिवाएं देते थे SMS हॉस्पिटल के डॉक्टरों के मुताबिक गर्ग को कार्डिय अरेस्ट आया है जिसके कारण उनकी जल्दी मौत हो गई जोदपूर के राइका बाग जंक्षन से पिपाड रोड जंक्षन रेल्वे स्टेशनों की बीच 120 की स्पीड से ट्रेन दोडी स्पीड ट्राइल का सफल ट्राइल रन हुआ वेस्टरन सर्किल के रेल्वे स्रंक्षा अयुक्त आरके शर्मा ने उत्तर पस्चिम रेल्वे के जोदपूर मंडल पर राइका बाग जंक्षन से पिपाड रोड जंक्षन रेल्वे स्टेशनों की बीच दोहरी कृत रेल नाइन पर 120 किलोमीटर प्रती घंटा की गती से बाग जंक्षन रेल्वे स्टेशनों की बीच चमालिस किलोमीटर रेल मार्क पर कराए गए दोहरी करन कारे की गुनवत्ता की बारेकी से निरिक्षन करने के बाद मुख्याले और मंडल के वरिष्ट अधिकारियों के साथ सी आरेस स्पैशल ट्रेन से 120 किलोमीटर प्रती घ बाइक सवार युवत खंबी रूप से खायल हो गया जिसको इलाज के लिए जिलास्पताल में भरती करवाया गया अस्पताल में इलाज के दुरान उसकी मौत हो गई अस्पताल चौकी के कॉंस्टेबल कलुआ राम ने बताया कि किशन गंज थाना क्षेतर के सीमली निवास 27 वर्षे रामहेत सहरिया बाइक से किसी काम से गया था शाम को वापस आते समय गर्डा के पास उसकी बाइक एन्यंत्रित होकर फिसल गई खायल बाइक सवार को राहगिरों ने भवनगर्ड अस्पताल पहुँचाया जहां से उसे बारा रैफर कर दिया जिला अस्पताल पहुँचने पर डॉक्टर ने उसको म्रेत खोशित कर दिया दोसा जले के लवान पंचायत समीती की ग्राम पंचायत बड़ा गाउं में बेटी के कन्यादान वे विदाई के बाद पिता की तीये की बैठक में बेठी नहीं पहुँची परीजनों ने वीदी विधान से फेरे दिलवा कर रातरी को ही दुलहा वे पांच रिष्टेदार मेहमानों के साथ विदा कर दिया शादी में देने के लिए लाए समान को परीजनों वे रिष्टेदारों ने टेंपो में भर कर दुलहन के साथ ही रवाना कर दिया गुरुवर सुबे मृतक रामकिशोर सैने की गमगीन माहोल में तीसरे की बैठका यूजित की गई जिसमें स्थानिय लोगों से इत बड़ी संख्या में रिष्थेदारों ने भाग लिया करें लो जिसे भाग करें लोगों से इत बाह करें जा है